Hello guys, welcome back to my channel. मेरा नाम Muskaan Tiwari है और मैं यूक्रेन में फिफ्थ ईयर मेडिकल स्टूडेंट हूँ। आज का वीडियो जो है इसी बारे में होने वाला है that how Indian students can get admission in Ukraine. तो अभी नीट का exam हुआ है और काफ़ी स्टूडेंट सर्च कर रहे होंगे अब्रॉड जाने के लिए, इसलिए ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए ला रही हूँ जिसमें मैंने एक्सप्लेन करा है कि कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं यूक्रेन में, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या प्रोसीजर होता है। और सो गाइज एडमिशन प्रोसेस जो मैं बताने वाली हूँ वो रशिया के लिए भी सेम हो सकता है, बट मैं आपको बेसिकली यूक्रेन का बताऊंगी और मैं आपको सजेस्ट भी करूंगी यूक्रेन क्यों, वो आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। सो, सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। तो उस सो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहली चीज़ ये है कि आपका टेंथ और twelfth class PCB I mean biology से करा हुआ होना चाहिए और आपका पीसीबी एग्रीगेट यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के एग्रीगेट मार्क्स अगर आप जनरल कास्ट से हैं तो 50% और अगर आप एस टी एस सी या ओ बी सी से हैं तो 40% होने चाहिए। पहले नीट का रिज़ल्ट पहले कुछ सालों में कंपलसरी नहीं होता था, बट नीट का रिज़ल्ट अब कंपलसरी हो गया है। नीट क्वालिफाई करना आपको ज़रूरी है। इवन आप MBBS कहीं भी अब्रॉड में करना चाहते हैं, आप इंडियन स्टूडेंट हैं तो आपको नीट का क्वालिफाइड रिज़ल्ट होना ज़रूरी है। नीट का क्वालिफाइड रिजल्ट होने के अलावा आपको 17 इयर्स ओल्ड होना ज़रूरी है। जिस साल आप एडमिशन ले रहे हैं उस साल आपका 17 इयर्स एज कंप्लीट हो जाना चाहिए। नेक्स्ट थिंग होती है पासपोर्ट। पासपोर्ट आपको एडमिशन प्रोसेस फर्स्ट स्टेज के लिए ज़रूरी नहीं है, बट हाँ सेकंड स्टेज कंप्लीट होने के लिए आपको पासपोर्ट होना ज़रूरी है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पहले ही अपना पासपोर्ट बनवा के रख लें। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बाद मैं आपको थोड़ी यूक्रेन की इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। यूक्रेन का कैपिटल है Kyiv city. So Delhi to Kyiv direct flight चलने लग गई है जो कि सेवन टू एट आवर्स की फ़्लाइट होती है। उसके बाद यहाँ की करेंसी है ग्रेवन। तो one hryvnia is equals to two point six five rupees. India के टू पॉइंट सिक्स फाइव रुपीज़ यहाँ के वन ग्रेवन होते हैं। रही यहाँ की टेम्परेचर की बात, यो यहाँ का on an average temperature minus five degree आप मान सकते हैं। और ये प्रॉब्लम नहीं है कि आप सोचें काफ़ी ठंडा इलाका है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इंडिया से जैकेट्स लेकर ना आए। वैसे आप, आप जैकेट यहाँ आकर ही लें, तो यहाँ की जो जैकेट्स होती हैं वो उसी टेम्परेचर, यहाँ के टेम्परेचर के हिसाब से डिज़ाइन होती हैं। सो यूनिवर्सिटी में, यहाँ की बिल्डिंग्स में, हॉस्टल्स में, अपार्टमेंट्स में आपको सेंट्रल हीटिंग सिस्टम मिलेगा, तो नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन रहता है। बस आप जब रोड पे जाएंगे तो आप जैकेट्स और जो भी विंटर के क्लोथ्स हैं आप पहन कर निकलें, सो इतनी मुश्किल नहीं होती।
So guys, यहाँ की फ़ीस जो है थोड़ी बढ़ गई है अभी कुछ सालों से। So on an average three thousand five hundred dollars per year fees university की होती है। रही बात एंट्रेंस exam की, तो यूनिवर्सिटी का कोई पर्टिकुलरली एंट्रेंस exam नहीं होता है। वो बेसिक टेस्ट लेते हैं, हिस्ट्री और बायोलॉजी और इंग्लिश का टेस्ट होता है। सो इंग्लिश जो है वो आपकी ओरली भी जो है आपका इंटरव्यू लेते हैं, वो ये जानने के लिए कि आपकी इंग्लिश अच्छी है या नहीं, because जो आपका कोर्स है वो एक इंग्लिश कोर्स है for six years. So if आप इंग्लिश exam पास नहीं कर पाते हैं तो वो आपको पैथ वॉक में डाल देते हैं। पैथ वॉक जिसमें आपको एक साल जो है रशियन पढ़नी पड़ती है, then you come into this course. Steps हैं। अब मैं आपको बता दूं अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के चार बेसिक स्टेप्स होते हैं, जिसमें आप अगर किसी कंसल्टेंसी के थ्रू आते हैं तो वो आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। पहला प्रोसेस जो होता है वो होता है एडमिशन लेटर मंगाने का। एडमिशन लेटर मंगाने के लिए वो आपसे आपकी स्कैन कॉपीज़ मांगते हैं डॉक्यूमेंट्स की, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट की आपको स्कैन कॉपीज़ देनी पड़ती है। उससे आपका जो है एडमिशन लेटर आपको मिल जाएगा यूनिवर्सिटी से। उसके बाद होता है इनविटेशन लेटर की प्रोसेस। इनविटेशन लेटर की प्रोसेस के लिए आपके पास पासपोर्ट होना काफ़ी ज़रूरी है। पासपोर्ट की स्कैन कॉपी जो है वो आपकी पासपोर्ट की स्कैन कॉपी और नेक्स्ट के रिज़ल्ट की नेक्स्ट के रिज़ल्ट की स्कैन कॉपी और पासपोर्ट की स्कैन कॉपी आपको इनविटेशन लेटर मंगाने के लिए चाहिए। इनविटे सो वीज़ा के लिए आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं एम्बेसी में। एम्बेसी से आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के बाद जो आपको है वीज़ा इशू हो जाता है और जब आप यहाँ आने वाले होंगे या उसके पहले आपको आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वापस मिल जाएंगे। अब जो फोर्थ प्रोसेस होता है वो होता है आपका टिकट्स का। आप पहले टिकट्स करा लें ताकि आपको जो है टिकट्स काफ़ी सस्ते पड़ेंगे और फिर आप यूक्रेन आ सकते हैं। यूक्रेन के लिए काफ़ी फ़्लाइट्स होती हैं, वाया दुबई, वाया इस्तानबुल, काफ़ी फ़्लाइट्स आपको मिलेंगी और डायरेक्ट फ़्लाइट भी है यूक्रेन इंटरनेशनल की, जो कि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया है। सेवन टू एट आवर्स की जो है flight Delhi to Kyiv direct होती है। कीव से आप अगर ओडेसा, लिवीव या जो भी सिटी चूज़ करते हैं इजीली आप बाय फ़्लाइट या बाय बस या बाय ट्रेन बाय ट्रेन ट्रैवल कर सकते हैं। सो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, पासपोर्ट, नीट का क्वालिफाइड रिज़ल्ट और बैंक स्टेटमेंट, आपके पेरेंट्स या जो भी गार्जियन है उनका बैंक स्टेटमेंट लगता है और आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट लगता है। और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई कि एडमिशन लेटर के लिए आपको एक आईडी भी प्रोवाइड करनी पड़ती है। यूजुअली आधार कार्ड वो मांगते हैं, तो आप अपनी Aadhaar card as a ID या आप पासपोर्ट भी दे सकते हैं अगर आपने पहले से पासपोर्ट बनवा रखा है तो, बट I suggest कि आप आधार कार्ड ज़रूर बनवा के रखें। डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। और मैं बजट आपको बता दूं तो बजट आप थर्टी फाइव लैक्स लेके चलिए इंक्लूडिंग एवरीथिंग। और वन टाइम पेमेंट कंसल्टेंसी की वन टाइम पेमेंट होती है और जो बाकी आपके फ़ीस के अलावा जो खर्चे होते हैं वो है मेडिकल इंश्योरेंस कराना ज़रूरी हो गया है और जब से कोरोना आया है तो पूरे छः साल का इंश्योरेंस कराना कंपलसरी हो चुका है। तो मेडिकल इंश्योरेंस, हॉस्टल या अपार्टमेंट जिसमें आप रहते हैं और खाने का खर्चा मिला के अप्रॉक्स थर्टी फाइव लैक्स आप बजट रख के चलिए। और इंडियन रेस्टोरेंट्स और इंडियन मेस यहाँ पे अवेलेबल होती है तो इंडियन खाने की ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं आती है। अब मैं आपको बताऊं कि admission timing, so September to October में एडमिशन शुरू हो जाते हैं और कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ मार्च में भी एडमिशन लेती हैं, बट मोस्टली सितंबर अक्टूबर। अभी नीट लेट हुआ है तो यूनिवर्सिटीज़ ने एक्सटेंड कर दी होगी एडमिशन प्रोसेस, सो जो है ना
नवंबर एंड तक भी आप अपना एडमिशन करा सकते हैं।
सो गाइस, पहले एमसीआई की एक लिस्ट थी जिसमें यूनिवर्सिटीज़ के नाम थे जो एमसीआई अप्रूव थे, बट अब एमसीआई की ऐसी कोई लिस्ट नहीं है। एनएमसी ने वो लिस्ट हटा दिया है और रिसेंटली अभी जो एनएमसी की अपडेट है उसमें ये है कि जो भी यूनिवर्सिटी वहाँ की कंट्री के लोकल गवर्नमेंट से ऑथराइज्ड है आप उस कंट्री में एडमिशन ले सकते हैं। आप देखें कि वो जो यूनिवर्सिटी है वो डब्ल्यू एच ओ रिकॉग्नाइज होनी चाहिए और उस कंट्री के जिस कंट्री में आप जा रहे हैं, लाइक यूक्रेन में आप आ रहे हैं, तो जो भी यूनिवर्सिटी आप यूक्रेन में चूज़ करते हैं वो यूनिवर्सिटी यहाँ की लोकल गवर्नमेंट से ऑथराइज्ड होनी चाहिए। कोर्स जो है वो आपका 5.8 इयर्स या 6 इयर्स का होता है और इंग्लिश कोर्स होता है, लाइक फुल 6 इयर्स आपका जो है इंग्लिश कोर्स है, आपको रशियन में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपको फर्स्ट सेमेस्टर में वो रशियन पढ़ाते हैं या यूक्रेनियन भी पढ़ाते हैं, इसलिए ताकि आप लोकल लैंग्वेज, जैसे मैं यूक्रेन की बात करूँ और सो मैं अपनी सिटी की बात करूँ जहाँ पर मैं हूँ ओडेसा यूक्रेन में, यहाँ पर यूक्रेनियन से ज़्यादा रशियन चलती है, तो वो आपको फर्स्ट सेमेस्टर में रशियन यूक्रेनियन पढ़ाते हैं सो that आप लोकलाइट से आप, क्योंकि आप किसी कंट्री में आए हैं तो आपको उसकी लोकल लैंग्वेज पता होनी चाहिए डेली बेसिस के लिए, ताकि आप अपना जो भी नॉर्मल काम है वो कर सकें। सो वो आपको वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे कहा था कि मैं यूक्रेन क्यों प्रेफर करूँगी, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं यूक्रेन इसलिए प्रेफर करूँगी गाइस क्योंकि यूक्रेन में जो है एक एग्ज़ाम होता है, national licensing exam Krok one and Krok two, तो उस एग्ज़ाम को पास करना ज़रूरी होता है। तो जो बच्चे यहाँ पे आते हैं तो वो क्रॉक के चक्कर में जो है, अगर क्रॉक का एग्ज़ाम होता है तो उसके डर में बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं। बाकी जो है रशिया में शायद क्रॉक का ऐसा कुछ एग्ज़ाम नहीं होता है, यूक्रेन में जो है ये एग्ज़ाम होता है थर्ड ईयर के थर्ड ईयर में और सिक्स्थ ईयर में। सो थर्ड ईयर के बाद होता है क्रॉक वन और सिक्स्थ ईयर के बाद होता है क्रॉक टू। इसका पासिंग क्राइटेरिया है सिक्सटी पॉइंट फाइव परसेंट। सो डरने की ज़रूरत नहीं है इस एग्ज़ाम से। क्रॉक सो जो क्रॉक वन होता है उसमें आपके पास थ्री इयर्स के जो है एम सी क्यूज़ आते हैं, वो पास थ्री ईयर्स से रिलेटेड एम सी क्यूज़ आते हैं और सिक्स ईयर में जो है आपका सारे सिक्स ईयर से रिलेटेड एम सी क्यूज़ आते हैं। उन उस दोनों एग्ज़ाम्स को पास करना काफ़ी ज़रूरी है और पासिंग क्राइटेरिया होता है सिक्सटी पॉइंट फाइव परसेंट। अगर आप क्लियर नहीं करते हैं तो आपको ईयर रिपीट करना पड़ता है। अब आपको इस एग्ज़ाम से डरने की ज़रूरत नहीं है because ये इजी होता है, इतना डिफ़िकल्ट नहीं होता। अगर आप कंसिस्टेंटली पढ़ रहे हैं या आपने एम सी क्यूज़ क्रॉक के पहले पढ़े हैं पुराने पास्ट ईयर पेपर्स के, तो आप इजीली क्लियर कर सकते हैं। मैंने अपने क्रॉक एक्सपीरियंस का वीडियो बना रखा है यूट्यूब पे, तो या वीडियो सो क्रॉक वन से रिलेटेड वीडियो आपको आई बटन पे या वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं कि how in 45 days I clear Krok one with 88 percent. So मैंने उधर भी गाइडलाइन आपको दी है क्रॉक वन पास करने के लिए ईजीली। और गाइस जो है कि यूक्रेन का जो है एफ एम जी में रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। तो इफ़ आप अब्रॉड से एम बी बी एस करने का सोच रहे हैं, so I will suggest you Ukraine. अब मैं आपको बता दूं गाइस कि डिग्री आपको जो मिलेगी, so name of the degree is M D physician. आपकी जो डिग्री मिलेगी उसमें एम डी फिजिशियन की डिग्री आपको मिलेगी, जो कि इंडिया में इक्वलेंट टू एम बी बी एस होती है। और एक और चीज़ कि आप यहाँ से दूसरी कंट्रीज़ भी जा सकते हैं, जैसे कि यूके या यू एस ए। सो गाइज़ वो आप पे डिपेंड करता है कि आप अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कौन सी कंट्री से करना चाहते हैं, आप कौन सी कंट्री में प्रैक्टिस करना चाहते हैं। आपको इंडिया जाना है तो आपको नेक्स्ट क्लियर करना पड़ेगा, आपको यूके जाना है तो आपको प्लैब या एम आर सी पी क्लियर करना पड़ेगा, आपको यूएसए जाना है तो आपको यू एस एम एल ई करना पड़ेगा। ये वीडियो में मैंने आपको एक ब्रीफ में सारा कुछ बता दिया है MBBS abroad in Ukraine के बारे में। अगर आपको कोई भी क्वेरीज हैं, कोई क्वेश्चन है, so I will mention the link of my Facebook page and Instagram down in the description. तो।
So guys, see you all in my next video. तब तक के लिए don't forget to like, share and subscribe. Bye bye.